मटन पानी फ्राई जी हाँ दोस्तों बिहार के जाइकों में एक और ऐसा जाइका जो आपके मूँ में स्वाद का धमागा कर दे इसको बनाने के लिए दोस्तों एक बून तेल का भी इस्तमाल नहीं किया जाता पूरगा पूरा पानी में पकाया जाता है और बिल्कुल कम मसालों के साथ तो आईए देखते हैं किस तरीके से इसको बनाया जाता है और कैसा है इसका स्वाट ये देखें मतन को पूरा गोश्ट जो है हमारा वो बिल्कुल चर्बी वाला है मतन पानी के अंदर जो मतन जाता हुसमें चर्बी होना ज़रूरी उसी पकता है व उसी के तेल ना क्योंकि अलग से तेल टालते नहीं है आप जी देखें दोस्तों कि आपकाली मिर्च पिसा हुआ काली मिर्च मतलब मेन फ्लेवर जो हमारा काली मिर्च का तिखापन वही लाएगा अच्छी तरीके से उसको कोट कर दिये गया है काली मिर्च के साथ और इसमें और भी मसाले थोड़े बहुत जाएंगे अच्छी अच्छी मिल गया है और आप देख सकते हो कितने बड़ी तरीके से सारे कुछ मिक्स हो गया है अब इसके अदर गया दोस्तों लेहसुन का पेस्ट असली स्वाच जो है ना दोस्तों लेहसुन ही ज़ेता हो जिहार के खाने में ना लेहसुन का बड़ा ही एक ख्रेज है जब मतन हांडी बगरा भी बनती है चाहे चिकन बनता है उसमें पूरा पूंड डाला जाता है और इसमें पीसा हुआ तो अब इसके उपर दोस्तों हलका सा छिड़का जा रहा है पानी और इस पथ्टे से मिक्स किया जाए आए लासुन डाल लाए इसमें थोड़ा लासुन डाल लाए है हारे मिर्च डाल लाए है ये हरे मिर्च डाल लाए है देखिए लाल मातो डाल लाए है लाल मातो डाल लाए है काली मरी डाल लाए है थोड़ी काली मिर्च हो गया जी जी नेकर मटन डाल लाए है तकि कोई थियल नहीं है कोई भी आयल नहीं है इसमें देखिए ग्या गयार वाहिल का बन रहा है मटन प्राण दे भडहर वाहेल का मटन बन रहा है नून पानी तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पे ना बिलकुल टेल डाला नीग है अप्टन के अंदर और अच्छा पे तो अब अब बूना जा रहा है और उसके अबाद इसमें पाड़ी डाला जाएगा तो यह कुछी तरीके से भईया इसमें पर ना रहे हैं तो तर्ग बिया गया कि अब बिल्कुल ने सामने बढ़ा लोसे इसमें बिल्कुल भी तेल नी में बता सकता हूं अपको चर्मी जो है नो मतन की तुसी वह पकेगा और इसका श्वाद है नो बड़ा जाने वाला है तो इसो कितनी देख अब रखेगी ए गंटे में त्यार हो जाएगा एक गंटे पान तो भारा ही नहीं और दीजिए ऐसा रहता है अब देखिए पानी डाला है दोनों में पानी डाला है दोनों में जो नहीं डाले है पानी बनाते हैं बैठी जागा नगी तब पही एक गंटे तक इसी पानी में पकेगा पकेगा तो लोगेगा कि घी में बाना हुआ है न मोखन में ऐसा सुवाद होगा पानी सुफाना है हमें पानी सुख जाएगा वत्यार हो जाए बाद बहुत सुन्दर सुवाद होगा तरह साथ अब इसको डबक ने दिए तुली दोस्तों अभी है हमारे साथ सोनी जी जिनके नाम पर होटल है जब बताईए अपने होटल के बारे माँ उसकी क्या खासियत ह अब बताईए आपके मूँद से सुनना हमें बड़ा अच्छा लगेगा होटल तो हम पहले गाव में था है मतवानी घाट सुहर के माने हजार हजार लोग आए हमको बोलाने कि आप चलिए सहर में खाना खाकर लोग बढ़ जाते थे कुर्सी पर कि आप चलिए नहीं सब्सक्राइब मांट थे अनुद लोगों ने बोला कि बहुत अच्छा मीट बनाते है बहुत टेस्टी या चलिए सौहर में आकर स्प्राइब और हम बनाते हैं एक मतन गार्ट मनाते है आठाइटम मतन से आठाइटम मनाते हैं मतन का मतन हांडी हो गया जो कोई लिए बनता है मतन सीख हो गया मतन तास हो गया मतन नून पानी हो गया मतन नून पानी हो गया मतन नून पानी इस्टू हो गया अच्छा जो इंडिया लेबल पर किसी के घर में और किसी के होटल में मिल सब्सक्राइब दोस्तों 32 रुपे मिलता था और 14 रुपे चिकन आज की डेट में यह पतनी 10 से 20 गुना हो चुका है क्योंकि मटन अब कितना रुपे यहां पर कितना रुपे मटन है यहां भी मटन आप 600 रुपे जी शे सो रुपे जी और जो मटन यूज करते हैं कितने किलो मां शोटा है मटन वहीं आठ दस आठ दस वह अच्छा रहता है तो स्वाधिया बढ़िया हो जैके जोर्वाद के आगे मां चलते गए पीछे उसको हां स्वढ़ते कड़ते को वहां कोई सामने बनाने वाला है आतब नहीं को मिन नांना रोब मेर जन रोब पालो रहा शक्ते जेनकन бокलभ में रहा है के-इस वह डबा करा है । तुन है इसमोल अदन का पीश है पाणे CPR बड़ी आसानी से कट जा रहे है न ही खासी बंताह ना यहांगे जी चानेमें पकेगा भी अच्छे से और थाने में में सब्सक्राइब अब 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 इसमें नमाक काली मिर्च और मिलादी है मिलाकर के एक सींटाइब कि और डैसो गरम की है और की 225 छूंपे की 225 ट्रुपे की 225 ट्रुपे की 25500 गराम पूरा तॉल के लगा रहा है जिनकी दोस्तों यहां पूरे पूरे जो मतने इसको तॉला जाए रहा है आप सीख की में नाश्च लगाया जायेगा अहीं पकने में कितना टाइम लगता पकने में फंदरा मिनट पंदरा मिनिट पक जाएगा है कि आब कोईले पे को अखाशिय पढ़िया है यह मिक्स नहीं भीकता है नम्बर एक भीकता है चोटापीस होता है तो स्मॉल साइज है जल्दी बन जाएगा यह एंट में हमारे पास एक चर्वी का पीस होता चर्वी है यह जी चर्वी डेगे यह वी पीस हिसमे लगता है हर चीज मदलब भी ऐसा हता ना को मटन की जो हर चीज होती है यह यह पर अच्छे से और यह हमारा एक सीख रेडी है दोस्तों यह देख सब्सक्राइब क्या पढ़िया लगा रहा है तो यह देखे दोस्तों हमारा जो सीख है ना मटन सीख वह कोईले को फिर पगाया जा रहा है और बड़ा ही खुश्बूत-दार धुहें छोड़ता हुआ सीख हमारा पक रहा है पंदरा मिंट में पहिए जैसे बता रहे थे पक जाएगा क्या बात और हीट इतनी जादा है ना दोस्तों यहां पर कि कैमरे की भी ना हाथ से पकड़ा नी जा रहा है कैमरा इतनी हीट है यहां पर लगबग आदे घंटे से उपर हो चुका है हमारा जो पानी है ना वह जो कोईले की आँच है ना वो भी बड़ी दीमी-दीमी से गरम कर रहा है इसलिए जल्दी पग गया यह यह देखे क्या ला जबाब लग रहा है इसको करते है टेस्ट एक दोपीस खा के देखते कैसा है और देखिए मटन कितने अच्छी से पक चुका है ना कि यह बहुत ही जबर्दस बना हुआ है गर्मा गरम है आए टेस्ट करते हैं अच्छी तरीके साथ जो मसाले ना वो बड़े कट पटे से हैं तीके से और बिल्कुल अलग स्वाधारा दोस्तों नॉर्मली हम नहां कबाब थाते न एक अलग फ्लेवर होता है मगर आज जो हम खा रहे है इसक बहुत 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 तो आप लोकल है या अजिसे नून पंड मेंहा इनका जो से बड़ी चीज गया नहां कि ये बिना संजी कि विना तेल का यह बना और यह जो श्वाद हैं और बाई ने कि लुग जिंगा हूंग वोग बिल्कुल नोग वहां लोग वा ने क्वा देखें थोड़ा सानिकला हूँ तों यह था है जिसे कबाबो बाब यह चीज जब बनने लगा तो कबाब फिका पड़ गया क्योंकि अच्छे से पानी में पख भी जाता है और उसमें किया है कि जब उपर से खुद का तेल होता है जो उसमें पकता तो और फादा तो यह देखें दोस्तों हमारे जो नून पानी बेसिकली ज देखरों अब क्यास दबड़ास आ रहा है बिल्कुल घी से लबा लब घी इन देखने में लाजवाब लग रहा है बिल्कुल ड्राई और हलके से मसाले यूस किये एक दू मसाले बस उसके लब कुछ भी नहीं डाला हुआ खुछ भी इतनी लाजवाब आ रही है मैं बता न कि मटन खाना है किसी भी तरीके से आये देखने और ये पिस लेते हैं और इसमें हलके से मसाले बड़े मिर्च अलके सी हलदी और नमक डाला और बड़ा लाजवाब लग रहा देखने में इसको सबसे पहले न तोड़के देखेंगे कि कैसा है देख रहे हैं दोस्तों कितने आसानी सा यह टूट रहा है यारी कि जो मटन है हमारा वह बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है और पकेवे मटन को जो खाने में असली मद आता है ना तो यह टेस्ट करते हैं मुझे जो जोश ब्राइब है इसले इसको कहते हैं बिल्कुल गी बिल्कुल अलग कि इसमें ऑईल नहीं यूजए है इसलिए इसका जो फ्लेवर है बिल्कुल अलग आ रहा है बिल्कुल मॉटन के जूसेज वाला फ्लेवर है बात लाजबाओ ऐसी एक रेस्पी ना दोस्तों आप कहा सकते हो इस दाजिस्तान में जब हमने खाया था जंगली मांस उसको मगर उसको घी में पकाते तो घी का अलग अलगे फ्लेवर आरा था उसमें मगर यह प्योर मॉटन का ही फ्लेवर आरा है बहुत बढ़िया एक और पीस लेज़ा और यह देगे तो यह इस घी की बात कर रहा था मैं यह देख रहे है चरबी यही जब गलता है ना तो इस मॉटन को अच्छे से पकाता है और यहां पे बिहार में यह वाला पीस लोग बहुत पसंद करते हैं इसके अंदर घी होता है वाओ इसको टेस्ट करते है कि मॉटन खाने काने अलग ही मज़ा आता है क्योंकि इसके जूस होता है वह एक अलग फ्लेवर रिलीस करते हैं और साथ में आकर चरबी खाओ तो बिल्कुल ओईल मज़ेदार आये आप चंपारन मीट राइ गठते हैं यह हांडी मटन ना सबका एक ना फेवरेट होता है बिहारियों का बेसिकली और बहुत सारे लोगों का यह नी खाया चंपारन आके तो क्या खाया है इसको दिखातों में किस तरीके से हैं यह देखिए यह दोस्तों प् यह देखिए या फिर क्यों रिफाइंड बगर नहीं होता है इसमें यह यह होता है थोड़े से मसाले प्यास की ग्रेवी और मटन बस हुम् यह देखिए आप मटन का पीस जाने को दोस्ता में को कहां मिलने वाला सिर्व बिहार में मिलने वाला और बिहारी ओंके जो मटन पर दाबे हैं मैंने देखिए चंपार्ण में फेमस इसी चीज के लिए और जो सूनी होटल है वह एक अलगी वही फ्लेवर प्रोवाइड कर इधिर आपको अहे जवब अससाथ में मतन खा ए saya हुआ हो अगर ए लेह सुन शुन पायेक तो मतन घाने का मतना नहीं है इसको कैसे काते हैं.. उसके लिड़ाबा कैसे क्या भालाया और इसको कैसे खाना है ,26 ना हूँ अबस्तर कराए पर चूस में जेत करो कि यह अलगी जाइका दोस्तों बिहार के जाइकों में यह जाइका में को बहुत पसंद आ रहा है मुर्मुरा चूड़ा इन सब के साथ खाना रोटी और चावल के साथ तो हम फुरी जिंदीगी घाते हैं हर्देगी मिलता है तो मगर इसके साथ आपको ने सिव यही मिलने पानी फ्राइदा वह तो मैंने कहीं नहीं खाया था यहीं पर मिला है मुझे और बड़ा मजा है दोस्तों बड़ा खुश हो है इस तरीके की रेसिपी ट्राइए करके ना कि इस तरीके से बनते हुए देखने को और खाने को मिले अगर तो कौन में भूश होगा और जो खान इस बक हम है सोनी होटल जो की पड़ता है मोती हारी में हाईवी पर यह गूगल में डालिएगा या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाईए वहाँ सारा कुछ डेटेल आपको मिल जागा एड्रस वगरा उसकी कोई टेंशन ने लेगी तो अगर यह वीडियो आपक सब्सक्राइब करिए फेस्बुक पर लाइक करिए और इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए तो बाई बाई